नमस्कार दोस्तों, HDFC और टाटा के कोलैबोरेशन में एक कार्ड फिलहाल चल रहा है जिसका नाम है HDFC Tata Neu plus credit card. और कहने वाले ये कह रहे हैं कि ये जो कार्ड है ये भाई साहब रिवॉर्ड्स के लिए, कैशबैक के लिए बेस्ट रुपए कार्ड है। लेकिन अभी तक तो क्या ये सबको मिल नहीं रहा था क्योंकि HDFC की तरफ से इस पर जोर दिया जा रहा था, लेकिन फिलहाल अब टाटा की तरफ से भी इसको काफी प्रमोट किया जा रहा है। और गुड न्यूज ये है कि भैया ये कार्ड अब फिलहाल सबको मिल रहा है, जो लोग अप्लाई कर रहे हैं ऑलमोस्ट सबको मिल रहा है। आपको अप्लाई करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप भी अप्लाई कर दीजिए। लेकिन उससे पहले पूरा वीडियो देख लीजिए ताकि मैं इस कार्ड के आपको सारे फीचर बता सकूं। तभी तो आप अपना मन बनाएंगे, तभी तो आप इसको अप्लाई करेंगे। अप्लाई तो आप इजीली कर पाएंगे, लेकिन पूरे फीचर सुनने के बाद आपको क्या करना है जी, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक कर देना है। देखिए अब इसका सबसे वाव फैक्टर क्या है, हमारे लिंक से अगर आप इसको अप्लाई करेंगे तो आपकी ज्वाइनिंग फीस जो चार सौ निन्यानवे रुपए प्लस जीएसटी है वो नहीं लगेगी। आपको सबसे पहला फायदा यही होगा क्योंकि इसकी जो ज्वाइनिंग फीस है वो चार सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी है जो आपकी बिल्कुल बच जाएगी। देखिए बात करते हैं कि भाई साहब इस कार्ड को अगर हम यूज करें तो हम मैक्सिमम कितनी सेविंग कर सकते हैं। तो अगर आप इस कार्ड के सारे फीचर यूज करते हैं तो आप थर्टी फाइव थाउजेंड रुपए तक की एनुअली सेविंग कर सकते हैं। सबसे पहला फायदा इसका सेविंग का यह है कि अगर आप टाटा ब्रांड पे के किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाते हो, इसको यूज करते हो, तो आपको अप टू सेवन परसेंट तक की सेविंग मिलती है as a Tata Neu coins के रूप में। वो ब्रांड्स क्या है, जैसे टाटा का एयर एशिया हो गया, टाटा क्लिक हो गया, तनिष्क हो गया, वेस्ट साइड हो गया, इसके अलावा वन एम जी हो गया, ऐसे बहुत सारे जो है इसके ब्रांड है जो आपको स्क्रीन पे भी दिख रहे हैं। इन पे कहीं भी इसे यूज करते हो तो आपको अप टू सेवन परसेंट की सेविंग मिल जाएगी, वो भी टाटा न्यू कॉइन्स के रूप में। और अगर आप टाटा न्यू ऐप को यूज करते हो और भाई साहब कहीं भी यूपीआई पेमेंट करते हो तो भी आपको वन परसेंट का यहाँ पे जो है सेविंग्स हो जाएगी। और अगर आप टाटा न्यू की ऐप से कोई भी बिल का पेमेंट करते हो और कार्ड यूज करते हो तो आपको यहाँ पे टाटा न्यू के कॉइन्स मिल जाएंगे टू परसेंट, तो टू परसेंट की सेविंग आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एयरपोर्ट पे जाते हैं, डोमेस्टिक कहीं भी एयर ट्रेवल करते हैं, तो आप डोमेस्टिक एयरपोर्ट पर कॉम्प्लीमेंट्री लाउंज एक्सेस भी कर सकते हो। एक साल में चार लाउंज एक्सेस डोमेस्टिक एयरपोर्ट पर आपको एज ए कॉम्प्लीमेंट्री मिलते हैं। और अगर इस कार्ड से आप फ्यूल भरवाते हो तो आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी मिल जाता है। बात करते हैं कि भैया इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, किस किस को ये कार्ड मिल जाएगा। तो देखिए अगर आपकी एज इक्कीस से लेकर पैंसठ के बीच में है तो ये कार्ड के लिए आप एलिजिबल हो। ये कार्ड उनको दिया जा सकता है जिनकी एज मिनिमम इक्कीस है और मैक्सिमम पैंसठ है। इसके बीच के एज के लोग ले सकते हैं। अगर आप सैलरीड हो तो भी आप इस कार्ड को ले सकते हैं और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो भी आप इस कार्ड को ले सकते हैं। अगर आप सैलरीड हो तो आपको जो सैलरी स्लिप दिखानी है उसमें आपकी जो मिनिमम सैलरी है वो पच्चीस हजार रुपया महीना होनी चाहिए। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आपकी जो आईटीआर है वो छह लाख रुपए महीने की होनी चाहिए।
अब आप अप्लाई करेंगे तो ये कार्ड आपको जो है मिल जाएगा। अब इसकी फीस की थोड़ा बात कर लेते हैं तो देखिए जो लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया है, अगर आप उससे इसको अप्लाई करते हैं तो आपको ज्वाइनिंग फीस जो कि चार सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी वो नहीं लगेगी, तो आपकी ये फीस तो बच जाएगी। सेकेंड ईयर जो आपकी फीस लगेगी वो आपकी चार सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी लगेगी। तो कार्ड बहुत बढ़िया है मेरे हिसाब से, काफी सारी सेविंग्स ये देता है। बस आपको क्या है, ज्यादातर इसे यूज करना पड़ेगा टाटा नियो ऐप के थ्रू। अब आप इस कार्ड को अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर लीजिएगा, लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में। इजीली आप ऑनलाइन अप्लाई कीजिए और अप्रूवल रेशियो इस टाइम बहुत अच्छा चल रहा है, आपको इजीली ये कार्ड अप्रूव भी हो जाएगा। बाकी आपकी कोई ओपिनियन हो इस कार्ड के बारे में तो कमेंट कर देना। मिलता हूं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।